एक लड़की की सिस्टर और उसके हस्बंड का अफेर हो जाता है तभी इनके लाइफ में हस्बंड का एक ओल्ड फ्रेंड आया और सब कुछ कॉम्प्लिकेट हो जाता है अगर आपको विडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर करतीजेगा बिनना एकसी दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारी में गारेक्टर जिसका नामे अन की अपनी थेरेपिस्ट के पास थी वो आज कल छोटी-छोटी बातों को लेकर स्टेस करती है जैसे कि इस वर्ल में कितना जादा कच्रा हो चुका है इतने सारे कच्रे का क्या किया जाएगा उसका थेरेपिस्ट उसे गहता है तुम्हें ये सब लग रहा है इसके पीचे कोई और रिजन होगा एक्च्वल में उसके अपने हस्बंड के साथ कुछ प्रॉलम्स थे उसे लगता है कि उसका हस्बंड उसे उतनी जादा प्रायरोटी नहीं देता उसके हस्बंड का फ्रेंड घर पर आकर रहने वाला था पर हस्बंड ने आन से पूछा भी नहीं अगर बात उसने छोड़ दी पर फिर भी एन को आज कल इंटिमेट होने जैसा नहीं लगता हस्बंड वाइफ में कोई भी सेक्शूल रिलेशन्शिप नहीं थेरविस्ट पूछता है क्या हमेशा से ऐसा ही था एन कहती है मुझे हमेशा से इंटिमेट होना इतना अच्छा नहीं लगता मेरा हस्बंड हमेशा इनिशेट करता था और कुछ दिन हो गए उसने मुझे में जादा इंट्रेस नहीं दिखाया तेरविस्ट कहता है तुम उससे डिस्टिंग रहते हो शायद इसी वज़े से यह सब हो रहा होगा पर उसी वक्त हम उसके हस्बंड को किसी और लड़की के साथ देखते है यह लड़की और कोई नहीं तो एन की सिस्टर सिंथिया थी एन की हस्बंड जॉन और उसकी सिस्टर सिंथिया में अफेर चल रहा है यह दोनों इंटिमेट हुए और जॉन को जल्दी से यह से निकलना था उसे काम का बहाना बनाता है सिंथिया कहती है तुम्हें जाना है तो जा सकते हो ऐसा कोई भी बहाना बनाने की ज़रूरत नहीं जॉन कहता है कि मैं सचमुच में बीजी हूँ आज उसका फ्रेंड आने वाला था उसके फ्रेंड का नाम है क्रैम नेकसिन में क्रैम घर पर पहुच गया एन उसे वेलकम करती है क्रैम के पास जाद liberals को सामान नहीं तो एन उसके वारे में उसे पूछ लेती है क्रैम कहता है कहीं भी रहने के लिए मुझे चूब भी चीज़े चाहिए यह सारी मेरी सुटकेस में फीट हो जाती है उसे जादा चीज़े रखने की ज़रुवत नहीं इसी तरीके से अलग-अलग प्लेसिस पर जाकर लास्ट टेन येर से क्राहम अपनी लाइफ जीता आ रहा है जान भी नहीं पाता ग्राहम की कपटे थोड़े से स्टाइलिश थोड़े से मॉडरन है अब ग्राहम ने डिसाइड किया था कि थोड़े दिनों के लिए वो यही रहेगा जौन उसे कहता है अपार्मेंट ढूणने के लिए आन तुम्हें हेल्प कर सकती है वैसे तो ग्राहम कोई भी घर ढूणना भी नहीं चाता था उसे अपनी केरफ्री लाइव बहुत ही अच्छे रगती है जान को लगता है यह शायद ग्राहम टैक्सेस वेगरा भी नहीं बढ़ता ग्राहम ने करता अफकोस में बढ़ता हूँ अगली सीन में हम देखते है कि एन और ग्राहम यह दोनों घर देखने के लिए गए हुए थे सिंधिया हमेशा से चाते थी एक दिन चौन के साथ वो एन के घर में इंटिमेट हो अब एन और ग्राहम घर देख रहे थे तो थोड़ी देर तक घर पर आने नहीं वाले इसलिए सिंधिया को जौन ने घर पर इंवाइट कर लिया अपनी सिस्टर के घर में चुरी चुरी यह सब करना उसे एक्साइटिंग लगता है अपनी सिस्टर के बारे में यही सब चीज़े एन को थोड़ी भी अच्छी नहीं लगती वो एक्स्टर वर्ट है, केर फ्री है उसे जो चाहिए होता है, वो सब कुछ पा लेती है घर दुनने के बाद एन और ग्राहम यह दोने कैफे में आये हुए थे बातो बातो में ग्राहम एन को उसका सबसे बड़ा सेक्रेट बताने के लिए कहता है एन कहती है कि मुझे लगता है कि sex overrated है लोग इसे जितना importance देते है शायद इसका उतना importance नहीं उसे कभी भी excited महशुस नहीं होता ये सब बात करकर एन को लगा कि ग्रहाम को ये सब बात समझ में नहीं आईगी पर ग्रहाम कहता है कि मैंने एक जगा पर पढ़ा था कि ओरते उस आदमी से प्यार करने लगती है जो पहले उनसे प्यार करता है पर आदमी जिस लड़की से हमेशा attracted होते है उसे slowly slowly प्यार करने लगते है इसके बाद एना ने पूछा कि मुझे अब दुमारा secret बताओ ग्रहाम कहता है कि जब मैं किसी के साथ होता हो तो इसके साथ intimate नहीं हो सकता ग्रहाम हमेशा से ऐसा नहीं था इसके बीचे कुछ और reason है जो मूवी में हमें आगी पता चलेगा एन उसे suggest करती है कि अगर उसे कुछ problem है तो psychologist के पास हो जा सकता है ग्रहाम कहता है कि कोई भी stranger मेरे बारे में कुछ भी नहीं जानता वो मुझे life के advice नहीं दे सकता इसके बाद हम देखते हैं कि रात में एन ग्रहाम को सोता हुआ देख रही थी अपने next session में psychologist से जब वो बात कर रही थी तो ग्रहाम के बारे में बहुत ही अच्छी चीज़े कहती है उसे वो बहुत ही interesting लगता है अगली सिर में अपनी sister से मिलने के लिए आई हुई थी वो उसे भी ग्रहाम के बारे में बताती है सिंध्या को ग्रहाम बहुत ही interesting लगा उसे मिलना चाहती थी पर Ann उसे मना कर देती है उसे मालूम है कि अगर सिंध्या ग्रहाम से मिले तो कुछ ना कुछ तो गड़वर्ड करेगी एक दिन ग्रहाम अपने घर पर एक लेडी की वीडियो टेप देख रहा था ये एक इंटर्वियू थी है जिसमें एक लेडी ने अपने sexual experience के बारे में पताया हुआ था तब यहाँ पर Ann आई तो ग्रहाम सब कुछ बन कर देता है Ann ने नोटिस किया यहाँ पर बहुत सारी टेप्स पड़ी हुई थी और अलग-अलग औरतों के नाम इस पर थे इसके बारे में वो ग्रहाम से पुछती है ग्रहाम ने कहा कि मेरा एक experiment है सब के नाम देखकर Ann और भी जादा interested हो गी थी ग्रहाम कहता है कि मैं अलग-अलग लड़कियों के sexual experience record करता हूँ यह उसे देखना अच्छा लगता है Ann को सुनकर बहुत ही अजीब लगा वो तुरंद यहाँ से चली जाती है इस बात के बारे में Ann को किसी ना किसी से तो बात करनी थी तो अपनी sister को call लगा कर सब कुछ बता देती है सिंधिया को बहुत ही interesting लगा उसने Ann से ग्रहाम का address ले लिया नेकसिन में डारेगली उसके घर बरो पहुच जाती है ग्रहाम उसे देखकर बहुत ही surprise था उसे बुछता है कि मिहाँ आई क्यू सिंधिया कहती है तुमसे मिलने के बाद मेरी sister बहुत ही disturbed हो गई थी और मुझे जानना था ऐसा हुआ क्या ग्रहाम उसे सब कुछ सच सच बता देता है टेप्स के बारे में जानकर सिंधिया भी बहुत interested हो के उसे बुछती है कि इंटर्वू कितने टाइम तक चलती है ग्रहाम कहता है ऐसा कुछ भी fixed time नहीं होता सिंधिया को भी अब अपनी खुद की एक टेप बनानी थी ये टेप बनाते वगद उसने जान और उसमें जो भी relationship है इसके बारे में ग्रहाम को बता दिया ये सब बताते वगद वो अपने आपको प्लीज करने लग गई थी नेक सेन में हम देखते हैं इस सब के बारे में सिंधिया और एन ये दोनों बात कर रहे थे एन सिंधिया पर बहुत गुसा हो गई कि उसे इस तरह के से कुछ भी करना नहीं चाहिए था आज एन ने जोन से बात करने के लिए उसके आफिस में कॉल लगाया था पर वो वहां नहीं था एक्चुल में वो सिंधिया के साथ था रात में एन इसके बारे में उसे कंट्रेंट करती है पुछती है क्या तुम्हारा अफिर चल रहा है जॉन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है एन को थोड़ा सा डाउट था इसायद ए अफिर उसका सिंधिया के साथ है उसे इसके बारे में पूछती है तो जॉन बहुत ही डर जोगा था पर फिर भी उसे कहता है कि मैं बहुत ही महनत करता हूँ हमेशा हमारे फ्यूचर के लिए काम करता हूँ मैं सिर्फ एक लाइन के साथ था मैंने चीट नहीं किया है यह सब सुनकर एन भी उसके पास आगी वो सिर्फ उसका मजाग ले रही थी अगली दिन जब जॉन सिंधिया के साथ था तो यह सब बात ही उसे बताता है सिंधिया सुनकर बहुत अस्ती है उसने बातो बातों में वो गहाम के पास गही थी विडियो टेप बनाई इस सारी चीज़े जॉन को बता दिये जॉन इस पर बहुत ही ज़ादा गुस्सा हो जाता है कहता है वो विडियो टेप तुमारे अगेंस्ट यूज की जा सकती है इसके कंसिक्वेंसेज कुछ भी हो सकते है सिंथिया को इस बात से कुछ भी जादा फरक नहीं पड़ता इन दोनों की फाइट हो की जॉन सिंथिया से कहता है तुम ऐसा कर कैसे जखती हो सिंथिया ने कहा तुम अपनी वाइफ की सिस्टर के साथ इंटिमेट होते हो तुम मुझे कैसे जज़ करोगे ये दोनों गुस्से में एक दुस्से से ब्रेक अप कर लेते हैं एन जब घर की साफ सफाई कर रही थी तो उसे सिंथिया की इरिंग मिली वो जब जॉन के साथ इंटिमेट होई थी तब ही उसकी हाँ गिर चुकी थी प्रिवेस में जब एन और सिंथिया ने बात की थी तो सिंथिया ने कहा था कि मेरी एक एरिंग कायब हो चुकी है एन समझ आती है कि सिंथिया और जॉन में एक्चॉल अफेर चल रहा है वो इस बात से बहुत ही डिस्टरब हो गए डारेक्ली ग्रहम के पास आई उसने जॉन के बारे में उसे बता दिया ग्रहम कहता है कि मुझे पता था पर तुम्हें बताना ये मेरा प्लेस नहीं था एन गुस्ता थी तो ग्रहम को कहती है कि मुझे भी टेप बनानी है ग्रहाम कहता है कि तुम गुस्य में हो ये ठीक नहीं होगा पर एन उसे फोर्स करती है इसके बात एन घर पर आई जॉन से यह थी है मुझे डिवॉस चाहिए जॉन पुछता है कि इतने रात तक तुम कहा थी है वो बता देती है कि मैं ग्रहाम के पास थी उसने टेप बनाई जॉन इस पर बहुत ज़्यादा कुछ साह हो गया वो डायरेक्ली ग्रहाम के घर पर पहुच जाता है उसने ग्रहाम को बहुत मारा पर ग्रहाम यहां से भाग गया जॉन फिर एन की टेप लगा कर सुनता है इस टेप में एन ने अपनी जॉन के साथ रिलेजेंशिप के बारे में कहा था उसे बुचता है या तुम किसी और आदमी के बारे में सोचती हो एन ने कहा तुमारे साथ इंटिमेट होना कैसा होगा इसके बारे में मैंने सोचा था पर कभी भी कोई भी action नहीं ली एन कहती है कि हो कभी भी satisfied नहीं हुई थी उसने ग्राहम से बूचा क्या तुम मेरे साथ intimate हो सकते हो ग्राहम कहता है कि नहीं एन कहती है ऐसा तुम्हारे life में हुआ क्या क्या किसी लड़की ने तुम्हें हर्ट किया जौन कहता है कि हाँ एक्चॉल में ग्रहम की गल्फेंड थी उसे वो बहुत प्यार करता था उस वक्त उसे जूट बोलने की बहुत ही बुरी आदत थी और इसी वज़े से उनकी रिलेशन्शिप खराब हो गए उसके बाद ग्रहम ने डिसाड़ किया कभी भी वो जूट नहीं गएगा पर अपनी इसी आदत को फाइट करते हुए उसे इतने साल लग गए ग्रहम को बता है कि फिर से अपनी इस गल्फेंड को वो पा नहीं सकता पर फिर भी किसी और के साथ तो रिलेशन्शिप नहीं रखना चाता ये सब बात सुनकर एन उसे कहती है तुम अब ये सब कर क्यों रहे हो अगर तुम अपने आपको इम्प्रू करना चाते हो तो इस सब टेज बनाते क्यों हो ग्राहम कहता है कि इससे कोई भी हर्ट नहीं होता तो इसमें बुरा ही क्या है एन नी कहा इससे लोगों की लाइफ बरबाद हो सकती है तुमारे मेरे लाइफ में आने के बहले सब कुछचीजे ठीक थी तुम जो भी करते हो इस वज़े से मेरी लाइफ में इंपक्ट हुआ तुम रियलाइज नहीं करते हैं पर इससे बहुत फरक पड़ता है एन उसके पास गई और कहा कि मैं तुम्हें हेल्प कर सकती हूँ ये दोनों फिर इंटिमेट हो जाते हैं ये सब देखने के बाद जॉन अफसेट था सिर्फ थोड़े से मज़े के लिए उसने अपनी वाइफ को खो दिया इसके बाद हम देखते हैं कि उसका और एना को डिवास हो चुका है एन सिंथिया पर गुसा थी पर उसे पता था कि उसकी सिस्टर वैसे ही है एक्चुल में जॉन को ये सब चीज़े नहीं करनी चाहिए थी अब थोड़ा टाइम गुजर चुका था सिंथिया का बड़े आया तो उसे जाकर वो मिल आती है उसने उसे माफ कर दिया था अब मूवी के फाइनल सीन में एन और ग्रहम ये दोनों एक साथ थे ग्रहम बहुत ही हर्ट था तो इसी वज़े से किसी भी रिलेशन्शिप में आने से डर रहा था पर एना की वज़े से आज वो बहुत ही खुश है एन को भी ग्रहम के साथ एक अच्छा कनेक्शन में हसुस होता है और वो फील भी करती है उसके साथ सैटिस्वाइड थी और ये दोनों एक साथ बहुत ही खुश थे इसी तरही कैसे मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दबाने मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तो तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिए